नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपका आपके अपने YouTube channel BullBear Market में। दोस्तों हम बात कर रहे हैं bpcl की और bpcl stock में आपको लगातार धीरे-धीरे स्टॉक नीचे की तरफ जाते हुए दिखाई दे रहा है। आज के दिन भी आप देख सकते हैं लगभग आधा एक परसेंट तक स्टॉक में आपको गिरावट देखने को मिल रही है। अगर हम पिछले पाँच दिनों का चार्ट देखें तो यहाँ पर देख सकते हैं चार परसेंट से ज़्यादा स्टॉक गिर चुका है और वहीं अगर इसने अपने पिछले पाँच दिनों के अंदर यहाँ ऊपर के लेवल से बात करें तो पाँच परसेंट से भी ज़्यादा गिरावट देखने को मिल रही है। वहीं एक मंथ के चार्ट में स्टॉक अब सिर्फ दो परसेंट की ही तेजी के साथ आपको देखने को मिल रहा है। तो स्टॉक के पीछे गिरने की बड़ी वजह क्या है, तो ये जानने के लिए वीडियो में बने रहिए और चैनल को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर कीजिएगा। यहाँ पर एक सबसे बड़ी वजह निकल के आती है और उसके साथ आपके पास क्या अपॉर्चुनिटी है या फिर नहीं, इसको भी जान लीजिए ज़रूर। तो दोस्तों bpcl का जो डिसइन्वेस्टमेंट का प्लान है उस प्लान में काफ़ी ज़्यादा देरी लग रही है और इसी वजह से स्टॉक में आपको गिरावट देखने को मिली है, क्योंकि जानती हैं हर एक इन्वेस्टर्स किसी न किसी वजह से ही किसी न किसी स्टॉक में निवेश करता है और bpcl में ज़्यादातर लोगों ने इस वजह से निवेश किया है। डिसइन्वेस्टमेंट के बाद कंपनी में और भी अच्छी तेज़ी आएगी, जिसके कारण से अब थोड़ा सा उसमें देरी के कारण लोगों का पेशेंस टूट रहा है। तो यहाँ पर क्या ये स्टॉक बेच के निकल जाना चाहिए इस प्राइस पे? तो मैं आपसे कहूँगा कि bpcl का स्टॉक आपको बिल्कुल भी नहीं बेचना चाहिए। आप इस गिरावट का फ़ायदा उठा सकते हैं। अगर ये स्टॉक आपको चार सौ बीस के करीब मिल जाए, उससे नीचे की तरफ मिल जाए तो बहुत ज़्यादा बेहतर है। लॉन्ग टर्म का टारगेट रखिए स्टॉक में। देखिए आज डिसइन्वेस्टमेंट में देरी ज़रूर है, बट होना तो है ही, और हो या ना हो कंपनी प्रॉफिटेबल तो है ही, आपके लिए बिजनेस बेहतर दे ही रही है, dividend अच्छा दे ही रही है, अकाउंट में आपके आ ही रहा है, फिर प्रॉब्लम ही क्या है? सिर्फ और सिर्फ क्या पेशेंस ना रख पाना, यही प्रॉब्लम है। तो यहाँ पर जो गिरावट हो रही है इसका आप फ़ायदा उठा सकते हैं। अब गिरावट जो देरी हो रही है वो क्यों? क्योंकि कुछ ऐसे गवर्नमेंट के रूल्स वगैरह हैं जिसकी वजह से कुछ लोगों के लिए इसमें पैसा लगाना थोड़ा मुश्किल हो रहा है। मैं बात कर रहा हूँ कंपनी खरीदारी की, कंपनी की हिस्सेदारी, यहाँ share market से खरीदने की बात नहीं हो रही है। तो यही सबसे बड़े रीज़न है जिस वजह से कुछ ऐसी प्रॉब्लम्स आ रही हैं। तो फिलहाल ये सारी सब कुछ दूर हो ही जाएंगी क्योंकि गवर्नमेंट को बेचना तो है ही। जब ज़्यादातर कंपनियां बिक रही हैं, ज़्यादातर गवर्नमेंट की चीज़ें बिक रही हैं, तो ये भी बिक जाएगा। तो इसलिए परेशान होने की यहाँ पर कोई भी ज़रूरत नहीं है। फिलहाल आप इसे एक अपॉर्चुनिटी बतौर ले सकते हैं। स्टॉक में कोई बहुत बड़ी गिरावट नहीं देखने को मिली है, मान के चल सकते हैं यहाँ से दस बीस पॉइंट की ही गिरावट है, इससे ज़्यादा गिरावट भी यहाँ पर नहीं हुई है। आप देखें पिछले पाँच दिनों में ये लगभग गिरावट हुई है। इसके बाद आप देखेंगे जो भी प्राइस में करेक्शन है वो dividend का करेक्शन है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं dividend यील्ड, क्या शानदार dividend यील्ड देखने को मिलता है दस परसेंट का।
बहुत सारी कंपनियां आपको dividend देने वाली दिखेंगी, लेकिन 10% के dividend यील्ड के साथ कंपनी मिलना आपको जल्दी पॉसिबल नहीं होगा। हर एक कंपनी जिसका बिजनेस मॉडल भी बहुत अच्छा हो और फ्यूचर भी ब्राइट थोड़ा दिखाई दे। तो यहाँ पर अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो लाइक जरूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर दीजिएगा दोस्तों।